ये हैं खील से बने टेस्टी लड्डू और खील से बनी चटपटी नमकीन। हेलो फ्रेंड्स, Shail's Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं दिवाली की बची हुई खील से दो तरीके की रेसिपी। खील सभी के घरों में आती ही है और खील ऐसे ही वेस्ट चली जाती है। तो दिवाली की पूजा के बाद हम सोचते हैं कि खील से क्या बनाया जाए। तो आज हम आपके लिए लाए हैं दिवाली की बची हुई खील से मिठाई और नमकीन बनाने का बहुत ही नया और आसान तरीका। तो आइए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साइड में बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करिए ताकि मेरे आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। सबसे पहले हम खील के लड्डू बनाकर तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ लगभग 100 ग्राम खील ली है और मैंने इसको अच्छे से साफ़ कर लिया है। इसमें जो धान होते हैं उसको मैंने साफ़ करके इसे एक बार अच्छे से भून लिया है ताकि ये क्रिस्पी हो जाएं, जिससे हमारे लड्डू खाने में कुरकुरे बनेंगे। गैस का फ्लेम ऑन करके मैंने एक भारी तले की कढ़ाई चढ़ा दी है और इसमें मैंने लगभग 100 ग्राम गुड़ डाल दिया है और गुड़ में हम आधा ग्लास पानी ऐड करेंगे और गुड़ की हम चाशनी बनाकर तैयार करेंगे। आज हम खील के लड्डू गुड़ से बना रहे हैं, बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं और ये लड्डू आसानी से फटाफट बन जाते हैं। हमें लड्डू बनाने के लिए गुड़ की एकदम कड़क चाशनी लेनी है, जो हमारी जैसे हम गजक बनाते हैं वैसी ही चाशनी हमें इसकी तैयार करनी है। अब मैं चेक करके देख रही हूँ तो चाशनी से एक तार आसानी से बन रहा है, लेकिन अभी हमें चाशनी को और ज़्यादा पकाना है। अब हमारी लड्डू के लिए चाशनी तैयार हुई है कि नहीं, इसके लिए सबसे अच्छा तरीका है हम एक कटोरी में पानी लेंगे और चाशनी को डाल देंगे। इसके बाद हम हाथ से इकट्ठा करके देखेंगे कि आप देख सकते हैं कि चाशनी अच्छे से इकट्ठी हो रही है और आसानी से इसकी गोली बन रही है। तो इसका मतलब हमारी चाशनी लड्डू बनाने के लिए एकदम परफेक्ट है। उसी समय हम गरम चाशनी में खील मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम यहाँ ऑफ कर देंगे और थोड़ा-थोड़ा करके हम इसमें खील मिक्स करेंगे, जितना इसमें ज़्यादा से ज़्यादा खील मिक्स हो जाए। यहाँ खील मिक्स करने का काम हम फटाफट करेंगे क्योंकि इस स्टेज पर हम जितना ज़्यादा से ज़्यादा इसमें खील मिक्स कर सकते हैं आसानी से हो सकती है, क्योंकि चाशनी के ठंडा होने के बाद हम इसमें खील मिक्स नहीं कर पाएंगे, इसीलिए खील को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अच्छे से चला लेंगे ताकि चाशनी खील पर अच्छे से कोट हो जाए। अब हम हाथों पर घी लगा लेंगे और इसके लड्डू बनाकर इसी समय तैयार करेंगे, क्योंकि ये ठंडा होने के बाद लड्डू बनाना मुश्किल हो जाएगा, इसीलिए हम गरम-गरम पर इसके लड्डू बनाकर तैयार करेंगे। आप हाथों पर घी लगाकर ही लड्डू तैयार करें। अगर आप पानी लगाकर तैयार करेंगे तो खील के लड्डू नरम पड़ जाएंगे और कुरकुरे नहीं बनेंगे। और आप खील के जितने छोटे या बड़े लड्डू आप अपनी पसंद से बना सकते हैं। तो मैंने इसके मीडियम साइज़ के लड्डू बनाकर तैयार कर लिए हैं। बहुत आसानी से ये लड्डू बनकर तैयार हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि हमने सारे लड्डू बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब हम चलते हैं अपनी दूसरी रेसिपी की तरफ। तो आज हम दिवाली की खील का बहुत ही चटपटा स्नैक्स बनाकर तैयार करेंगे। सबसे पहले मैंने कढ़ाई में दो चम्मच ऑयल डालकर अच्छे से गर्म कर लिया है और उसमें हम एक कटोरी मूंगफली के दाने ऐड करेंगे और मूंगफली को अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
हमारी अच्छे से फ्राई हो गई हैं तो इस समय हम एक्स्ट्रा ऑयल निकाल लेंगे। और इसके बाद मैंने कढ़ाई में कड़ी पत्ते को ऐड किया है। कड़ी पत्ते को हम अच्छे से चलाकर भून लेंगे ताकि कड़ी पत्ते अच्छे से क्रिस्पी हो जाएँ। अब इसके बाद कढ़ाई में हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, जिससे हमारी नमकीन का कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। हल्दी और लाल मिर्च पाउडर को ऐड करने के बाद हम कढ़ाई में खील ऐड करेंगे और खील को चलाकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस चटपटी नमकीन को बनाने में पाँच मिनट का समय लगता है। आपको यकीन ही नहीं होगा कि खील से इतना बढ़िया नमकीन बना सकते हैं। आप एक बार बनाएँगे तो इसे बार बार बनाकर खाएँगे, क्योंकि दिवाली में खील तो सभी के घरों में आती ही है। आप इस खील नमकीन में मूंगफली के अलावा भुने चने या और कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। अब इस खील नमकीन में मैंने आधा छोटी चम्मच काला नमक ऐड किया है। नमकीन में काला नमक ऐड करने से नमकीन का टेस्ट बहुत ही लाजवाब आता है। आधा छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर और आधा छोटी चम्मच मैंने इसमें चाट मसाला ऐड किया है। अब सभी मसालों को मिलाकर अच्छे से नमकीन में मिक्स कर देंगे और लो फ्लेम पर इसे पाँच मिनट तक अच्छे से भूनकर इसे क्रिस्पी और करारा बना लेंगे। इस तरीके से हम खील से एक बहुत ही बढ़िया चटपटी नमकीन बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये टी टाइम स्नैक्स है, आप चाय के साथ इसे एंजॉय कीजिए। मज़ा ही आ जाएगा आपको खाकर। और इस चटपटी नमकीन रेसिपी को आप ठंडा होने के बाद एक कंटेनर में भरकर रख लीजिए और इसे आप महीने भर तक आप इंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप देख सकते हैं कि हमारी खील की नमकीन चटपटी रेसिपी बिल्कुल तैयार है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से हमारी दिवाली की बची हुई खील से टू इन वन रेसिपी तैयार है। हमने एक इससे मिठाई तैयार की है और नमकीन तैयार की है। तो अगर आपकी दिवाली पे खील बच जाती है तो आपको सोचने की अब बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इस तरीके से आसानी से ये टू इन वन रेसिपी घर पर तैयार कर सकते हैं, जो घर में सभी बच्चे और बड़े सभी को पसंद आएगी। और सबसे अच्छी बात तो ये है कि आप इसे वन मंथ तक स्टोर करके भी इंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप फटाफट इस मिठाई और नमकीन की रेसिपी को घर पर बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको मेरी इस खील की टू इन वन रेसिपी कैसी लगी। आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और ऐसी नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हर हर महादेव।